हेलो एवरीवन, ये है यूट्यूब वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आप देख रहे हैं ETABS tutorial सीरीज़। आज की वीडियो है हमारे एक यूट्यूब व्यूअर का कमेंट आया है कि sir extrude option not working, please help. इनका नाम है साई मनोहर पुट्टू। तो extrude option work नहीं कर रहा है, तो मैं इनको रिप्लाई करता हूँ। Now I am upload video for you and reply. ठीक है, तो कैसे extrude option ETABS में हम यूज़ करते हैं वो देखते हैं। तो मैंने ETABS ओपन किया, एक न्यू फाइल किया, कोई भी I S code ले लीजिए, कोई भी हम फ्लोर ले लेते हैं, और ये आ गया फ्लोर। यहाँ पे है प्लान हमारा और ये है थ्री डी व्यू। यहाँ पे हम वन स्टोरी ना करके इसको करेंगे ऑल स्टोरी। यहाँ पे है आपका बीम, बीम को लेकर अगर यहाँ हम ड्रैग कर देंगे तो डिफ़ॉल्ट बीम बन जाएंगे। इसी तरह कॉलम को लेकर करेंगे तो कॉलम हमारे डिफ़ॉल्ट बन जाएंगे। हमारी एक मॉडलिंग बन चुकी है ये। अब हमें extrude option सीखना है, तो हम क्या करें, मैंने एक कॉलम सेलेक्ट किया, कॉलम, इस कॉलम को हम ETABS में बोलेंगे मेंबर, एक वर्टिकल मेंबर। ठीक है, अब एडिट में गया मैं, एडिट के अंदर है आपका extrude. Extrude में एक है आपका extrude फ्रेम टू सेल। जो आपका ये बार्स हैं बीम और कॉलम है, इनको मेंबर और एज वेल एज आप इनको फ्रेम्स भी बोलते हैं। तो इसमें दो ऑप्शन है, extrude joint, extrude joint to frame, यानी कि एक जॉइंट से एक फ्रेम बनाना, और दूसरा ऑप्शन है आपका कि एक फ्रेम से, एक फ्रेम से यानी कि एक लाइन से एक सेल्स बनाना। ठीक है, तो ये दो तरह के हमारे एक्सट्रूड हैं, दोनों यूज़ करके देखेंगे। ये वाला आपका इसके लिए है और ये वाला आपका इसके लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ए, मैंने पहले एक कॉलम सेलेक्ट किया, मैं एडिट में गया, extrude option, क्योंकि कॉलम एक फ्रेम है तो हमने extrude फ्रेम टू सेल्स गया, ये विंडो आ गई। इसमें दो चीज़ें दी हुई हैं, लीनियर और रेडियल। लीनियर का मतलब है कोई भी चीज़ एक्सट्रूड होना लीनियर एक्स वाई जेड की डायरेक्शन में, और रेडियल का मतलब है कोई भी चीज़ रेडियल डायरेक्शन में एक्सट्रूड होना। ठीक है, तो लीनियर में जाते हैं। सबसे पहले लीनियर में आ रहा है D X D Y D Z. D मतलब इंक्रीमेंट डाटा। इस लाइन को जो हमने कॉलम सेलेक्ट किया है किस डायरेक्शन में आप मूव कराना चाहते हो। देखिए ये डायरेक्शन जो है ये है एक्स, और मैं चाहता हूँ माइनस एक्स में एक्सट्रूड कराना। ठीक है, तो माइनस एक्स में सेलेक्ट करता हूँ, एक्स में यहाँ पर भी ज़ीरो डालता हूँ, माइनस एक्स में डालता हूँ मैं टेन फीट। ठीक है, अब ये कह रहा है पिक टू पॉइंट्स, कोई भी दो पॉइंट पिक कीजिए, ये लीजिए हमने ये दो पॉइंट पिक कर लिए, ठीक। कितने नंबर ऑफ extrude, टू। अगर मैं ओके पे ले आता हूँ तो थोड़ा सा इसको हम ऐसे रखते हैं, ओके पे ले आता हूँ तो ये दिखा देता है कि हमारा, सॉरी मैंने जेड में डाल दिया है सेवेंटी टू में, एक्स में डालना है माइनस टेन। अब देखिए जेड में माइनस टेन डाला तो जो दस दस फीट के दो सेल्स बन गई। अभी मैंने ओके नहीं किया है, ओके पे केवल माउस ले आ रहा हूँ तो दिखा रहा है एक इमेजिनरी कि वो कॉलम से सेल्स निकली हैं, दस फीट की एक सेल, दूसरी है दस फीट की एक सेल, और दो क्यों निकली हैं, क्योंकि यहाँ पे नंबर टू है। अगर मैं डिलीट ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा तो ओरिजिनल डिलीट हो जाएगा, कॉलम डिलीट हो जाएगा। और अगर मैं टू की जगह करता हूँ फोर तो ये देखिए फोर, ठीक है। अगर मैं इसको ओके करता हूँ तो देखिए सेल्स निकल गई। अंडो करते हैं, दोबारा से इस कॉलम को सिलेक्ट करते हैं, एडिट और एक्सट्रूड में जाएंगे, एक्सट्रूड। अगर मैं ये एक्स को भी ज़ीरो कर दूं या एक्स में भी रहने दूं फाइव फीट और वाई में भी रहने दूं थ्री फीट, तो क्या होता है देखिए वो उसी तरह से लीनियरली अनलीनियरली मूव करेगा। ये जा रही है डायरेक्शन कौन सी है आपकी, एक्स, और थोड़ा सा ऊपर की ओर जा रहा है तो इसका मतलब वाई थ्री फीट। तो इस तरह से ये एक्सट्रूड होता है। अब चलते हैं हम रेडियल में। सेम रेडियल में क्या है, हमने pick one point on model, हमने ये पॉइंट पिक कर लिया, ठीक है। और यहाँ पे है रोटेट अबाउट विथ पॉइंट, कौन से एक्सिस के अबाउट रोटेट होना है, और यह है नंबर ऑफ एंगल, नंबर है, और यहाँ पे टोटल ड्रॉप, ठीक है। सबसे पहले देखिए अगर मैं इस पॉइंट को पिकअप करता हूँ तो एक्स और वाई की वैल्यू चेंज हो जाती है। देखिए दूसरा पॉइंट पिक करता हूँ मैं, एक्स और वाई की वैल्यू हो जाती है, ठीक है। ये वो पॉइंट मान लेता है जिसके चारों ओर, मतलब कि मैंने ये पॉइंट सेलेक्ट किया है तो जो हमारा चीज़ रोटेट होगी वो इसके अराउंड रोटेट होगी, ठीक है। सेंटर पॉइंट हमने सेलेक्ट कर लिया यहाँ से। अब number of angle, number of angle डाला इसमें पाँच डिग्री और कितने, दो। आप देखो और क्या चीज़ हमारी सिलेक्ट है, कॉलम। दोबारा से ज़रा ध्यान से इसको देखिए, रेडियल वाले को मैं दोबारा से इसको कर रहा हूँ एक्सप्लेन कि शायद मैं सही से नहीं कर पाया अभी। देखिए extrude रेडियल एग्जाम्पल ही ड्रॉ करके दे रहा हूँ। ये एक पॉइंट है जो हमने यहाँ के थ्रू सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। ये एक मेंबर है जो हमने सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब ये मेंबर में जो इंक्रीमेंट होगा वो इसके अराउंड होगा, ठीक है। अब इस मेंबर में डाला पाँच डिग्री, तो ये मेंबर का एक और मेंबर बनेगा कितना, पाँच डिग्री पर रोटेट होगा वो, ये एंगल जो होगा पाँच डिग्री, ठीक है। और अगर मैं डाल देता हूँ दो नंबर तो एक और एंगल यहाँ से रोटेट होगा पाँच डिग्री पे, ठीक है। अगर मैं दस डाल देता हूँ तो इसी तरह रोटेट होते जाएंगे, रोटेट हो जाएंगे, किसके अबाउट, इसके अबाउट, इस तरह से है ये। तो हमने जैसे कि देखिए मैंने ये कॉलम सेलेक्ट किया हुआ है, मैंने ये कॉलम सेलेक्ट किया हुआ है और ये जॉइंट सेलेक्ट किया हुआ है। अब देखिए क्या होता है, मैं यहाँ पे डालता हूँ दो की जगह दस, माउस को ले आता हूँ ऊपर, दोबारा से पॉइंट पिकअप करते हैं हम। हम्म, देख रहे हो आप, इस पॉइंट के अबाउट ये कितने पार्ट, दस, ये, ये फर्स्ट सेल है आपकी पाँच डिग्री रोटेट हुई, सेकंड सेल पाँच डिग्री, थर्ड सेल पाँच डिग्री, पाँच, कितने स्टेप, टेन। और ये रोटेट किसके अबाउट हो रही है, इसके अबाउट। अगर मैं दस से ज़्यादा डालता हूँ तो देखो पचास डाले मैंने, देखो अब ये कितने डालूँ कि पूरा सर्कल बन जाए, कितने डालूँ कि ये पूरा सर्कल बन जाए। सेंटर क्या है इसका, ये यहाँ से नहीं दिखाई दे रहा तो अभी आपको बना के दिखाऊंगा। तो पाँच डिग्री है और एक एंगल में कितने टोटल थ्री सिक्सटी होता है पूरा राउंड, तो थ्री सिक्सटी डिवाइड बाय पाँच। देखिए ये टाइप की ये अच्छी बात है कि यहीं पे हम कैलकुलेशन कर सकते हैं। सेवेंटी टू पे पूरा सर्कल कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब आती है ड्रॉप की वैल्यू। ड्रॉप का क्या मतलब है, अगर मैं ड्रॉप में वन फीट डाल दूँ तो रोटेट होते होते इस पॉइंट से ना मिलके, जैसे ये है एक आपका कोई, सॉरी दोबारा से बनाते हैं, ये एक कॉलम है और कोई यहाँ से कोई चीज़ रोटेट हो रही है, यहाँ से निकल रही है, तो वो राउंड हो गई, यहाँ पर ना मिलके इससे एक फीट नीचे मिलेगी, यानी कि एंड जो है दूसरा एंड वो एक फीट नीचे ड्रॉप हो जाएगा। इससे हम सर्कुलर स्टेयर बना सकते हैं। तो जब हम इससे ओके करेंगे, देखिए पूरा सर्कुलर बन चुका है। एक बार ड्रॉप डाल के भी देखते हैं, इसको कंट्रोल जेड करते हैं और दोबारा से हम जाते हैं एडिट एक्सट्रूड, ये कॉलम सेलेक्ट किया हमने और सेंटर पॉइंट यहाँ से सेलेक्ट कर लिया है। सॉरी हमने एक्सट्रूड लेना चाहिए था, हमें रेडियल लेना चाहिए था, सॉरी हमने ये सेंटर सेलेक्ट कर लिया है। ये ड्रॉप में डाल देता हूँ मैं टू फीट। अब देखिए ज़रा इसको, ये टू फीट ऐसे आपको पता नहीं चलेगा, एक तरीके से हम इसको कर सकते हैं। अगर हम इस बीम को सिलेक्ट करें तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। सबसे पहले हमें ये ऑल स्टोरी हटाना है वन, इस बीम को सिलेक्ट करते हैं और अब देखते हैं। आप देख रहे हो अगर मैं ड्रॉप ज़ीरो कर दूं तो देखिए ये एंड यहाँ से निकला और यहीं पे आके मिल गया। यहाँ थ्री डी में इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन उसी जॉइंट पे मिल गया। लेकिन अगर मैं ड्रॉप डाल दूँ थ्री थ्री, ये देखिए अभी भी शायद नहीं दिखाई दे रहा है। मैं क्या करता हूँ, फाइव डालता हूँ, ओके करते हैं। कभी-कभी ये, हाँ, थोड़ा सा प्रोसेसिंग में टाइम लेता है, इसलिए दिखाई नहीं देता हमें। अब देखते हैं थोड़ा सा रेंडर हो जाए, थोड़ा सा टाइम लेता है यहाँ पे। अगर आपने कहीं क्लिक कर दिया तो शायद नहीं हुआ है। दोबारा से जाते हैं edit, extrude, radial, pick up this point, और बीम हमने किया। अच्छा अभी भी नहीं हुआ है ये, कोई बात नहीं, आप समझ तो गए होंगे। कभी-कभी दिक्कत आती है सॉफ्टवेयर में कि हमारा ड्रॉप होता क्या। देखिए अब इसी तरह हमारे पास एक और एक्सट्रूड है, extrude जॉइंट टू फ्रेम। अब वही सेम सब वही स्टेप है, जॉइंट को सिलेक्ट करेंगे हम। यहाँ पे हम इंक्रीमेंट यहाँ पर भी डालते, देखिए वाई में बारह फीट एक निकल गया है। अगर डालते हैं टेन तो ये टेन आ गया है। सेम वही प्रोसेस उसी तरह रेडियल में ये पॉइंट ले लिया है मैंने, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये एंगल डाल दिया है पाँच डिग्री, नंबर डाल दिए दस, मेंबर भी हमें सेलेक्ट करना पड़ेगा, सॉरी सॉरी ये हमने ले लिया इधर पिकअप पॉइंट ये रहा, और यहाँ पे हमारा पॉइंट ये टेन, ओके करके देख लेते हैं, नहीं हुआ, दोबारा से जाते हैं, extrude join to frame, select किया हमने जॉइंट, सेलेक्ट नहीं हुआ है, फाइव डिग्री टेन डिग्री डाल के देखते हैं। सम टाइम मेरा सॉफ्टवेयर जो है ये काम नहीं करता है, उसके लिए सॉरी, लेकिन आपने देखा रेडियल में ये काम कर रहा है। ये देखिए अगर मैं जाता हूँ इसमें, सॉरी लीनियर में काम कर रहा है, रेडियल में काम नहीं कर रहा, लेकिन सेम उसी तरह काम करता है ये। अगर एक बार हम थोड़ा सा इसको रिफ़्रेश करके एक बार और चेक कर लेते हैं, ये यहाँ पे ये जॉइंट हमने सेलेक्ट किया, एडिट में गए, extrude, joint to frame, radial, और ये देखिए अब ये हो रहा है। ओके, इसलिए नहीं और हमने सेंटर वही सेलेक्ट कर लिया था जो हमने जॉइंट सेलेक्ट किया था, ठीक है। अब हमारा सेंटर जीरो जीरो का मतलब ये सेंटर है और इसके चारों ओर ये जॉइंट से मेंबर निकल रहे हैं, ठीक है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो, आपके काम आई हो तो thank you. Share करना, लाइक करना ना भूलें प्लीज़। Thank you.